हूँ, जो लोग राजनीति में आना चाहते हैं, राजनीति में सफल होना चाहते हैं, राजनेता बनना आसान नहीं है। और खासकर से ऐसे लोग जो डरपोक हैं, जिन्हें डर लगता है, जिन्हें बदनामी का डर लगता है, जिन्हें लगता है कि उनके साथ कुछ गलत ना हो जाए, जिन्हें डर लगता है कि उनका पैसा ना चला जाए, उनका नाम बदनाम ना हो जाए, जिन्हें डर लगता है कि उन्हें कुछ ना हो जाए, उनके परिवार को कुछ ना हो जाए, ऐसे डरपोक लोगों को राजनीति में नहीं आना चाहिए। डरपोक लोगों का काम राजनीति नहीं है। राजनेता डरपोक नहीं होते हैं और डरपोक लोग कभी राजनीति में सफल नहीं होते। और राजनेता राजनेता किस हद तक रिस्क लेते हैं आपको अंदाजा नहीं है। राजनेता अपने पैसे का, अपनी इमेज का, अपने परिवार का, अपनी जान तक का रिस्क ले लेते हैं, लेकिन वो समझौता नहीं करते। और ऐसे लोग जो अड़ने को तैयार होते हैं, जो लड़ने को तैयार होते हैं, जो अन्याय अत्याचार के खिलाफ बोल सकते हैं, वही लोग राजनीति करें तो बेहतर होता है। ऐसे ही लोग राजनीति में सफल हो सकते हैं। यदि यदि आपको स्वार्थ है, यदि आपको लग रहा है आपको पैसा कमाना है, यदि आपको अपने नाम की बहुत चिंता है, यदि आपको लग रहा है कि नहीं मैं आ, सिर्फ शोहरत पाने के लिए राजनीति में आ जाऊं, तो बेहतर होगा राजनीति के अलावा किसी और फील्ड में काम करें, व्यापार करें, कुछ और कर लें, राजनीति में ना आए। राजनीति में कदम कदम पर खतरा है। राजनीति के रास्ते बहुत टेढ़े मेढ़े होते हैं, बहुत लंबे होते हैं, बहुत पथरीले होते हैं। ये आसान काम नहीं है। एक तरफ तो आप चाहते हैं इतिहास में नाम आपका हो जाए, एक तरफ तो आप चाहते हैं आने वाली पीढ़ियों तक लोग आपको याद रखें, और एक तरफ एक तरफ आप डरते हैं। ये दोनों काम पैरेलल नहीं हो सकते हैं। राजनीति में वाकई नाम है, शोहरत है, इज्जत है, बहुत लंबे समय तक लोग आपको याद रखेंगे, लेकिन उसके लिए त्याग करना पड़ेगा, उसके लिए समर्पण करना पड़ेगा, उसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। मैं बार बार बोलता हूं, राजनीति में सफलता के लिए तैयार रहिए, आपको कीमत चुकानी पड़ेगी, पूरी की पूरी चुकानी पड़ेगी, एडवांस में चुकानी पड़ेगी। और यह भी हो सकता है कि वो कीमत चुकाने के बाद भी आपको राजनीति में सफलता ना मिले, ये संभव है। लेकिन अगर अगर वो कीमत चुकाने के लिए तैयार नहीं है, यदि आपके अंदर डर है, परिवार के खो जाने का डर है, लोगों के छूट जाने का डर है, अपनी इमेज खराब हो जाने का डर है, अपने पैसे, अपने व्यापार, अपने संसाधनों के चले जाने का डर है, मत आइए राजनीति में साहब। और जो लोग अब राजनीति में है ऑलरेडी, वो मेरी बात से सहमत होंगे। जो व्यक्ति सेकंड पोजीशन पर आता है चुनाव लड़ने में, सोचिए क्या उसने कम मेहनत की होगी? कई जगह पर सुनने में आता है पांच वोट, दस वोट, एक वोट से व्यक्ति चुनाव हार गया। क्या आप ये बोल सकते हैं या मान सकते हैं, कोई भी इस बात को स्वीकार करेगा कि जो सेकंड पोजीशन पे व्यक्ति आया, जो एक वोट से हार गया, उसने कम मेहनत की होगी? नहीं साहब, उसकी मेहनत भी उतनी होगी। कई फील्ड में शायद हो सकता है उस व्यक्ति से ज्यादा मेहनत इस व्यक्ति ने की होगी, लेकिन वो सफल नहीं हो पाया। उसका पैसा, उसका समय, उसके संसाधन, वो सब चले गए। और कई बार तो अगर जीता हुआ उम्मीदवार हार जाता है तो जो उसने लोग कमाए होते हैं, जो उसकी सत्ता के कारण उसके साथ जुड़े होते हैं, लोग तुरंत बाजी पलट लेते हैं। पाला बदलने में एक मिनट नहीं लगाते साहब। अभी वर्तमान अगर बीजेपी की बात करें, बीजेपी में वर्तमान जो सांसद है 303 में से आप हैरान हो जाएंगे जानकर के 168 सांसद कभी कांग्रेसी रहे हैं, उनका परिवार कभी कांग्रेसी रहा है।
168 आउट ऑफ 300 303, 303 में से एक सौ अड़सठ, मतलब आधे से भी ज्यादा ऐसे लोग हैं जो कभी पुराने कांग्रेस से रहे और आज उनका मन बदल गया, विचारधारा भारतीय जनता पार्टी की अच्छी लगती है, नरेंद्र मोदी जी की लीडरशिप अच्छी लगती है, ये सब बातें बोलकर चले गए। लेकिन अगर कल भारतीय जनता पार्टी सत्ता में नहीं रही या उन्हें लगा के नहीं रहेगी या उन पर नई पार्टी जो आई वो सत्ता में, वो उनके ऊपर एक्शन लेने लग गई, एक मिनट नहीं लगाएंगे ये लोग उस पार्टी को छोड़ने में। क्यों? क्योंकि वो अपना देख रहे हैं कि मेरा निजी स्वार्थ मिल जाए, वो, वो आ, मेरा फायदा बना रहे। लेकिन क्या, क्या ऐसे लोग इतिहास में अपना नाम कमा पाएंगे? क्या ऐसे लोगों को इतिहास याद रख पाएगा? क्या ये वाकई सफल राजनेता कहला पाएंगे? केवल सांसद विधायक बन जाना, केवल सत्ता प्राप्त कर लेना, यह सफलता की निशानी नहीं है। राजनेता का जन्म उसकी मृत्यु के बाद होता है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, राजनेता का जन्म उसकी मृत्यु के बाद होता है, जब वो व्यक्ति दुनिया में नहीं रहता और जब उसके कामों को याद किया जाता है, उसके लिए डिसीजन को याद किया जाता है, तब लोग उसको कैसे याद रखते हैं, इससे एक्चुअल में पता चलता है कि व्यक्ति सफल है कि नहीं है। और डरपोक लोगों को इतिहास ऐसे याद नहीं रखता। डरपोक लोगों को तो भूल जाते हैं या उनका मजाक उड़ाया जाता है। डरपोक लोगों के लिए राजनीति नहीं है। मैं बार बार कहता हूं, राजनीति में आ रहे हैं तो अपने डर को घर छोड़ करके आइए। ये डर की जगह नहीं है, यहाँ तो त्याग करने के लिए तैयार रहना पड़ेगा, रिस्क लेना पड़ेगा। और रिस्क तो हर काम में है, व्यापार में भी रिस्क है भाई। घर से बाहर निकलते तो रिस्क शुरू हो जाता है, हो सकता है कि कोई हादसा हो जाए, हो सकता है कोई दिक्कत आ जाए, जिस घर में हम रह रहे हैं वहां भूकंप आ सकता है, घर गिर सकता है, बहुत सारे घर गिर जाते हैं। लेकिन फिर हम कहते हैं ना, तूफानों के डर से क्या घर बनाना छोड़ दें, ऐसा तो नहीं होगा। जो दिलेर है, जो वाकई में जिनके अंदर जोश, जुनून, जज्बा है, जो वाकई कुछ औरों से अलग कर गुजरने की हिम्मत रखते हैं, जो वाकई हिम्मती मेहनती हैं, जो डरपोक नहीं है, जिनके अंदर साहस कूट कूट के भरा है, ऐसे ही लोग राजनीति में सफल होते हैं और ऐसे ही लोगों को राजनीति में आना चाहिए। डरपोक लोगों के लिए कोई स्पेस राजनीति में नहीं है। जो डर के कारण, विरोधियों के डर के कारण, पार्टी में संगठन में आगे ना बढ़ पाने के डर के कारण, पैसा खो जाने का डर, सेहत खराब हो जाने का डर, परिवार के छूट जाने का डर, अपने लोगों के छूट जाने का डर, बदनामी का डर, आरोप लग जाने का डर, इस डर से अगर घर बैठे रहेंगे तो फिर राजनीति में सफल नहीं होंगे। मैंने किताब लिखी ना, राजनेता बनना बच्चों का खेल नहीं है, पढ़िएगा, हमारी वेबसाइट है वहां मिल जाएगी, ऑडियो बुक भी मिल जाएगी, हार्ड कॉपी मिल जाएगी, जरूर पढ़िए। हर वो व्यक्ति जिसे राजनीति में रुचि है, राजनीति में आना चाहता है, एक बार वो किताब जरूर पढ़ ले, तीन सौ रुपए अपने ऊपर इन्वेस्ट कर ले, उसे समझ में आ जाएगा वो राजनीति में सफल हो सकता है कि नहीं हो सकता, राजनीति में कितना रिस्क लेना है, कितना आपको संघर्ष करना पड़ेगा, कितने साहस की जरूरत पड़ने वाली है, क्या-क्या चुनौतियां आने वाली हैं और उनका सामना कैसे करना है। यदि आप डरपोक हैं, आप उन चुनौतियों का सामना नहीं कर पाएंगे। यदि आप डरपोक हैं, आप राजनीति में आगे नहीं बढ़ पाएंगे। और जो लोग राजनीति में आगे नहीं बढ़ पा रहे, सफल नहीं हो पा रहे, लंबे समय से स्ट्रगल करने के बाद भी, एक बड़ा रीजन हो सकता है कि वो डरपोक हैं, वो डरते हैं। डरने वाले लोग राजनीति ना करें और राजनीति वाले लोग डरते नहीं है, वो डरपोक नहीं है, वो आंखों में आंखें डालकर सच बोलने की हिम्मत रखते हैं। उन्हें फर्क नहीं पड़ता सामने वाला कितना ही पावरफुल, कितना ही ताकतवर क्यों ना हो, उन्हें मालूम है कि वो सच बात कहने की हिम्मत रखते हैं। वो डरपोक नहीं है, वो दिलेर है।